दोस्तों रिसेंटली हमने एक वीडियो क्रिएट किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि होस्टिंगर का Affiliate Account के लिए कैसे आप आवेदन करोगे कि फर्स्ट टाइम में ही आपका आवेदन यानी कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपका आवेदन एक्सेप्ट कर लिया जाए और आप होस्टिंगर का Affiliate Account को जो है ना यूज कर पाओ और आपका Affiliate Account अप्रूव कर दिया जाए फर्स्ट अटेम्प्ट में। जो मैंने आपको गाइडलाइंस बताया था, जो भी मैंने आपको बताया उस, उस वीडियो में, उस वीडियो के माध्यम से बहुत सारे भाई ने मेरा किया और मुझे Instagram पर मैसेज करते हैं कि मेरा जो है ना आवेदन रिजेक्ट कर दिया गया, मेरा जो है आवेदन रिजेक्ट कर दिया गया। इस तरीके से बहुत सारे भाई जो है मुझे Instagram पर मैसेज किए। तो आप लोगों के लिए जो है ना हम बहुत ही मतलब कि रिसर्च करके कुछ मेन मेन पॉइंट्स मैंने नोट करके रखा हुआ है, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। जब भी आप आपका Affiliate Account Reject कर दिया जाता है होस्टिंगर की तरफ से, तो आपको क्या क्या करना है, ठीक है, ताकि आपको जो है ना दूसरा बार जब अप्लाई, अप्लाई करो तो आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में ही मतलब कि यानी कि दूसरा बार अप्लाई करोगे तो इंस्टेंट नहीं तो दो से तीन दिन के अंदर आपका अकाउंट अप्रूव हो जाए, रिजेक्ट होने का चांस नहीं रहेगा। लेकिन आपको क्या होगा, इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखना होगा। तो आइए दोस्तों, आप जानते हैं कि होस्टिंगर का एफिलिएट प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए आपको सबसे पहले क्या-क्या बातों को जो है ना ध्यान में रखना है, किस तरीके से आपको रीअप्लाई करना है, ठीक है। रीअप्लाई करने से पहले कितने दिन का आपको पॉज लेना चाहिए, कितने दिन रुकने के बाद आप अप्लाई करोगे और क्या-क्या आपको ध्यान में रखना है रीअप्लाई करने से पहले, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले आपको रिजेक्शन रीजन को समझना होगा कि आपका रिजेक्शन रीजन क्या है। रीजन आपको मेल पे शायद भेजता है या नहीं भेजता मैं श्योर नहीं हूँ, एक बार आप मेल चेक कर लेना, उसमें I think होना चाहिए, ठीक है। पहले रिजेक्शन रीजन को समझो प्रॉपर, क्या वहाँ पे जो है ना रीजन बता रहा है, ठीक है। एंड इसके बाद जो है ना अपने वेबसाइट प्लेटफॉर्म को जो है ना इम्प्रूव करो। जो भी प्लेटफॉर्म आपने डाला है, Instagram, Facebook, यूट्यूब, जो भी आपने डाला है उसको इम्प्रूव करो। उस इस तरीके से आपको क्वालिटी कंटेंट स्ट्रेटजीज पे ध्यान देना होता है, तभी जा कर के जो है ना होस्टिंगर का एफिलिएट प्रोग्राम में आपको ज्वाइन होने में कोई परेशानी का सामना नहीं करना होगा, ठीक है। अब इसके बाद जो है ना एफिलिएट प्रोग्राम का जो भी गाइडलाइन है उसको एक बार रिव्यू कीजिए, गूगल पे आप सर्च कीजिएगा आपको मिल जाएगा, या फिर होस्टिंगर के ही आपको जो है ना होम पेज पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, उसका गाइडलाइंस। अदरवाइज आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो। एंड इसके बाद जो है ना रीअप्लाई करने से पहले आपको कुछ समय देना है, बीस दिन एक महीना का आप समय लो, उसमें अपने क्वालिटी कंटेंट इंप्रूव करो, अपना जो भी कंटेंट है उसको इम्प्रूव करो, अपने सोशल मीडिया को और ग्रो करो, ठीक है। और वो सब पर फोकस करके एक महीने बाद आप रीअप्लाई करना। एंड इसके बाद जो है ना इसका जो आ, और भी बहुत सारा है जो आ, मतलब होस्टिंगर का अल्टरनेटिव, उस समय भी फ़िलहाल आप आवेदन कर सकते हो, ठीक है। तो अल्टरनेटिव अल्टरनेट पर अगर ध्यान देना चाहते हो तो अल्टरनेट पे भी जा सकते हो, ठीक है। इसका जो भी है बहुत सारा आता है, ब्लू होस्ट आता है, साइट ग्रोथ, साइट ग्राउंड आता है, ये सब आता है, तो आप अपने हिसाब से देख लेना। ए टू होस्टिंग है बहुत सारा है, ठीक है ना। तो आप जो है ना अप्लाई करने से पहले अप्लाई करने से पहले, री अप्लाई करने से पहले इन सभी बातों को ध्यान में रखना है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ मैंने जो आपको जानकारी दिया है होस्टिंगर का एफिलिएट प्रोग्राम में री अप्लाई करने से पहले आपको क्या-क्या बातों को ध्यान में रखना है, आपको सारा जानकारी मिल गया। अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो, पर्सनली मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो या फिर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। वीडियो कैसा लगा है एक लाइक करके बताना, ताकि नेक्स्ट वीडियो बनाने का जो है ना दिल से इच्छा करे। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।